पिछले क्लास में हमने इंग्लिस ग्रामर में देखा वर्ड क्या है, लेटर्स क्या है, सेंटेंस क्या है आज का जो हमारा टॉपिक है, that is parts of a speech parts of a speech, सबसे पहले जाने ही है, कि parts of a speech जो है वो fundamental of English मिनाता है fundamental of English क्या हो रहा है, मतलब basic सबसे पहले जो start करने वाला टॉपिक है, that is parts of a speech अब समझे हम लोग कि a speech क्या है, a speech में हम लोग क्या देंगे, तो a speech में basically जो होगा, वो sentence होता है, और जो sentence होंगे, voice हो सकते हैं, return हो सकते हैं, और since हम लोग grammar पढ़ रहे हैं, तो जाए obvious ही बात है, कि यहां पर state of rules तो आएंगे ही आएंगे, मतलब कि हमको इस grammar के रूल के corresponding हमें आगे पढ़ने है, parts of a speech जो है, वो बहुत ही important, fundamental, basic और बहुत ही बढ़ना चैप्टर, parts of a speech को पहले हम लोग, define करेंगे, देखिए, words are arranged systematically according to their function in a sentence, करने का मतलब कि parts of a speech किसे कहेंगे, तो words are arranged systematically according to their function in a sentence, किसी भी वाक्य में सब्दों को एक करांबर तरीके में सजाया गया है, क्यों उनके, मतलब उनके function के हिसाब से उन्हें एक systematically वे में सजाया गया है, और ये जो parts of a speech होते हैं, each part is known as parts of a speech, और परते एक parts को वे लोग a speech का एक हिशा मांते हैं, दिखे, parts of a speech आठ तरह क्यों होते हैं, बेर अफ एक पार्ट्स ऑफ स्पीच हमारा पार्ट्स ऑफ स्पीच कितना है आठ कौन को नहीं जो देखते हैं पार्स्ट नॉर्ण टोन वर्ब एक टेप एक वर्ब प्री पोजीशन इंजंग्शन एं लास्ट वर्ण इंटर्जेक्शन तो यह हमारे पार्ट्स ऑपस किछके एट पार्ट्स हैं फास्ट इस नॉर्ण तो नॉर्ण वर्ब एड्जेक्टिव एडवर्ब प्री पोजीशन कंजेंशन एंड इंटर्जेक्शन देखिए यही आठ हमारे फंडर्मेंटल हैं इंग्ल्स क्राणर के जिस्ते जो कंप्लीट सेंटेंस हम लोग बनाते हैं इंग्ल्स में वह इन्हीं आठ पार्स पे डि देखिए पार्सो पत्पीज जो हमारा आठ भावों में बाटा गया है उसको देखते हैं बारी बारी से सब्सक्राइब पहला जो है इसका हिंदियन वार है संग्या हम लोग बच्पन से क्लास बंटू से पढ़ते आ रहे हैं नौन के बारे में और इसको फूरे उम्र भर प मतलब जब तक पढ़ाई के सीरे में रहेंगे तब तक इसके वारे में उसमें कुछ दिखते रहना नौन क्या है नौन बोला जाता है नेमी वर्ड्स मतलब कि मॉर्णिंग से इवनिन तक जो चीज़ें हम लोग देखते हैं वह सारा क्या कहलाता है नौन जिसका नाम दे सकते हैं नौन आपका दौतरा से एक करेगा किसी में सेंटेंस में पहला जो है सब्जेक्ट की तरह है और दूसरा जो है ऑब्जेक्ट की इसका कुछ एक्जाम्पल दिखिए जैसे राम पत्ना लाव इसे तो इसका और भी कुछ हो सकता था लेकिन बस हमारे सहुलियत के लिए सुरुदा के लिए यह हमारे डिपनेशन काफी है कि नेमिंग वर्ड्स जो भी होते हैं वो नाम कहलाते हैं में जो हमारा फोकस होना है इस चीज़ पर होना चाहिए कि नौन को हम लोग सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों की तरह ट्रीट करेंगे यह हम जब नौन के चैप्टर को पढ़ेंगे उसमें विशेश रुप से इस पर फोकस किया जाएगा अगला जो है डेडिज प्रोनाम जिसको लोग बोलते है सर्व नाम को बोला जता है कि वैसे सब जो संग्या के बदले में पर्युक्त हुते हैं किसी भी बाक्य में यह एक तरह का क्या है सेंटेंस का इंप्रेशन निगल रहा है तो उसको हम रिमूव करने के लिए उसके जगह में इसको इंप्लिमेंट करते हैं और जैसा कि हमने कहा है कि नान को हम एजे सब्जेक्ट एजे ऑबजेक्ट ट्रीट कर सकते हैं इन प्रोनाव को भी हम सब्जेक्ट और ऑबजेक्ट ट्रीट करेंगे अगला है हमारा भर्व को बोलते हैं लोग एक्शन वर्ड्स या फिर दूइन वर्ड्स कांट बुरने या करवाने का जो भी सब्ज जो है सेंस देता हो जिससे पदा चलेगी कांट होगा है जैसे एक्जांपल के तौर में देखें दू मिंस करना रीड पढ़ना अस्टाड़ी अध्यान करना स्लीप सोना एंड इट्सेटर और भी बहुत साइची और ऐसा इसको हम एक लॉजिकली वे में ऐसे भी समझें कि जीस सब्द के लाश्ट में ना आये जैसे सोना जाना खेलना उदना नहाना ना तो उसमें क्या कह हैं यह लोग उसको भार जाते हैं पुर्मान का एक्जांपल देपीजिए जैसे कि ही सी इत आई कि यह सब क्या है तो नौन अब आगे में बढ़ते हैं एड्जेक्टिव और एड्जेक्टिव यानि की बिसेशन बिसेशन जो है हमारा वह किन की चीजों पर काम करेगा तो पहला है नौन एड्जेक्टिव कहता है कि एड्जेक्टिव इस वर्ड विच वालिफाइज अनौन और पूनौन मतलब विसेशन उस सब्द को कहेंगे तो किसी एक स्थन गया या सर्वनाम सब्दों के बारे में विसेशन को बिसेशता को बतलाता है तो यहां पर देखिए जो है यह आर्टिकल है लेकिन इस आर्टिकल को हम लोग लिटिल एड्जेक्टिव भी कहते हैं यहां पर आईसे तो यह लिटिल एड्जेक्टिव है लेकिन इस संटेंस में हम ऐसे लिटिकल आगर राम इस आर्गूड वॉआ है तो राम एक लड़ता है पैसा है तो अच्छा है तो यहां पर जो बूड वर्ड है इस इस एड्जेक्टिव अगला जो हमारे बास है इस इस एड्वर्ड सेंड़ोग क्रिया बीसिशन कहते हैं जो नौम का प्रोनौम का एड्जेक्टिव का किसे सेंटेंस में क्लॉष का प्रीपोजीशन का तेंजेंशन का मतलब ओखर ऑल सबका रिलेशन और सबका फिक्वेंसी आए विए बताता है जो देखते हैं जैसे स्लोली धीरे धीरे फास्ट तेजी से विटली तेजी से सदेली अचानक से तो यह सारा का सारा क्या है एड़व नेक्ष्ट जो है हमारा एड़ेज प्रिपोजिशन प्रिपोजिशन को हिंदी में देखे तो पूर्वसरगी कहा जाता है लेकिन ऐसे पूर्वसरगी कहने से इसका मेनिंग हमको समझ भी नहीं आ रहा है तो प्रिपोजिशन को अस्वीट करेंगे तो यह बनेगा कुछ ऐसा है प्री प्लस प्री मिन्स पहले एंड पॉजिशन मिन्स अबस्था मतलब कि किसी भी चीज़ के बारे में यह बताएगा कि जो है रिलेशन सेंटेंस में नौन प्रणौन के साथ कैसा है पहले आ रहा है बाद मेरा जैसे देखे एक्जाम्पल A cat is sitting under a table इस सेंटेंस में देखे जा है एक cat एक बिल्ली कोई एक बिल्ली इज शिटिंग अंडर तो जो यह अंडर है वो क्या है इस टेवल के और इस कैट के पोजिशन को बता रहा है कहां तो टेवल के नीचे बैठी हुई है यानि कि प्रीपोजिशन जो होते हैं वो सेंटेंस में जनरली नौन से पहले आएंगे ठीक है इसका और गी एक्जांपल बहुत सब्सक्राइब को बोलते हैं संबंद बोधर नहीं तो इसको हम लोग संयोजक भी बोलते हैं संबंद स्थापित करना संयोज करना मतलब कि मिलाना फॉर एक्जांपल कि जैसे हम बोलते हैं आई एंड यू आर गुड फ्रेंड मतलब आई एंड यू मैं और तूम क्या हैं अच्छे दोस्त हैं तो एंड जो है वो क्या कर रहा है आई को यू के साथ जोड़ने का काम करता है एक रिलेशन यहां पर इस्टैब्लिस हो रही है तो इस वज़ए से यह जो एंड सब्द ह जिसे चंजेंग्शन और यह जांपल है वर्ट आज सो एंड इसे एसे बहुत है लास्ट जो हमारा पचेया डैट इस इंटर जेक्शन इंटर जेक्शन को हम बोलते हैं विस्मय यार्दी बहुत है कि वैसा एक्स्प्रेक्शन वैसा वर्ट जो मतलब अच्छानक से निकले जो हमारा इंटेंशनल नहीं बोलेखा बत वे अलव सद वो क्या होता है निकल जा रहा है जैसे मेंश किरते हैं और मैंश जितने हैं तो अच्छानक से दूशत आता है बहुत हैं दूर रहे हैं जिब अप्सोर्च जिता आते हैं बोलते हैं डैम् ओप अलास् बटी आज जो यह हैं हमारे सब्द यह हमारे क्या हैं इंटर जेक्शन तो यह हैं हमारे part of speech के eight parts जिसमें पहला है norm, pronoun, verb, adjective, verb, reposition, conjunction, और यह इसी के साथ हमारा आज का पार्स ओपर स्पीश का इंट्रोडेक्शन का लेक्शर यहीं पर फिनिश होता है हमारे साथ बने रहे हैं हमारे वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें थैंक्यू